आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Hello guys, आज के मारे इस वीडियो में हमसे बोला है कि Without Expanding the Determinant हमें शो करना है कि Determinant A² plus 10, A, B, A, C A, B, B² plus 10, B, C A, C, B, C C² plus 10, क्या है यह Divisible by 100 है, ठीक है तो यहाँ पर हम पहले लिख लेते हैं हमारा गिवन Determinant का है हमारा गिवन Determinant है A² plus 10 A, B A, C A, B B² plus 10 B, C A, C B, C C² plus 10 ठीक है, अब अगर हम Rho 1 में A से multiply करते हैं Rho B में Rho 2 में हम B से multiply कर दें Rho 3 में हम C से multiply कर दें ठीक है, तो उसको balance करने के लिए हम यहाँ पर लिख लेंगे 1 upon A, B, C यहाँ पर हमारी values क्या हो जाएंगी Determinant की A into A² plus 10 यह होगा A² B A² C Similarly, यहाँ पर क्या हो जाएंगा A, B² B into B² plus 10 यह होजएगा हमारा B² C Similarly, क्यों यह क्या होगा? A, C² B, C² C into C² plus 10 ठीक है? अब हमने रोज में A, B, C का multiply किया था अब हम column से C1 से A common ले लेते हैं C2 से B common ले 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 और C3 से C common ले ले तो यह क्या हो जाएगा? A, B, C upon A, B, C हमारी Determinant की value क्यों हो जाएगी? यहापे मारा Determinant हो जाएगा A² plus 10 ठीक है? यह होगा हमारा B² दस विल भी C² यह हो जाएगा हमारा A² B² plus 10 C² दस विल भी A² B² C² plus 10 ठीक है? अब हम यहापे देख रहे हैं यहापे यह तो cancel out हो गया A, B, C upon A, B, C ठीक है? यहापे अगर हम फॉर Rho 1 Rho 1 के लिए क्या करें? R1 plus R2 plus R3 ठीक है? तो हमारा Determinant कैसी बनेगी? यहाँ से हमारा Determinant हो जाएगी 10 plus A² plus B² plus C² क्यों होगा? B², C² similarly 10 plus A² plus B² plus C² ठीक हो जागा? B² plus 10 और C² यहाँ पर क्यों होगा? 10 plus A² plus B² plus C² यह क्यों होगा हमारा? B², C² plus 10 ठीक है? यह हमारी वैल्यूस आगई अब यहाँ से हम R1 में से 10 plus A² plus B² plus C² क्यों होगा हमारा 10 plus A² plus B² plus C² ठीक है? यहाँ पर हमारी Determinant क्यों होगी? 1, B², C² 1, B² plus 10 C² 1, B², C² plus 10 ठीक है? यह हमारी वैल्यूस आगई अब हम में क्या करना है? अब हम R2 और R सुरी हम C1 C2 और C3 को देखे तो यहाँ पर हम क्या है लगा सकते है? C2 C2-C1 कर दे और C3 C3-C1 कर दे तो हमारी Determinant की value क्या है? हमारी Determinant हो जाएगा 10 plus A² plus B² plus C² यह क्या हो जाएगा हमारा? B² C² यह हो जाएगा हमारा 1-1 जाएगा B² plus 10 minus B² 10 C²-C² 0 1-1 जाएगा B²-B² जाएगा बचेगा 1002 स्कूर वन जिरो सी स्कूर जिरो न टिक है तो अगर हम यहां पर देखें तो हमारा किया है फैक्टर सागे एक अंडर आया है एक 10 प्लस एस्कूर प्लस बीस्कूर प्लस इसक्वार एक और इस डिटर्मिनेंट की सम्थिंग कोई वैल्यू होगी मान लो इसकी वैल तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं यहां से हम यह लिख सकते कि 100 जो है हमारा यह जो हमारा डिटर्मिनेंट है वो 100 से डिविसिबल है क्योंकि तभी उसका एक फैक्टर बहर आ रहा है तो यहां पर क्या बोल सकते हैं कि हमारा जो किए बन डिटर्मिनेंट है वो डिविसिबल बाई किया है, 100 और हमें यह प्रूप करना था, तिया, thank you.